नमस्कार बच्चों, एक बार फिर से अपने इस YouTube channel पर स्वागत एवं अभिनंदन है। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए नागरिकशास्त्र का 2023 के लिए model paper दोस्तों लेके आए हैं। देखो बच्चों, पेपर किस प्रकार से पूछे जाएंगे क्वेश्चन, आइए देखते हैं। देखो मॉडल पूर्णांक जो आपको रहेगा 100 नंबर का रहेगा और उसके बाद में कक्षा 12 नागरिक शास्त्र समय 3 घंटे 15 मिनट मिलेगा और प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया है। पहले बच्चों बहुविकल्पी रहेगा, उसके बाद में अतिलघुत्तरीय रहेगा जिसका जो है 10 शब्दों एक वाक्य में देना होगा। उसके बाद लघुत्तरीय फर्स्ट प्रकार का रहेगा प्रश्न जिसका प्रत्येक लगभग 50 शब्दों में देना होगा। 50 से बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 50 के एक दो शब्द कम होना चाहिए, एक दो ज़्यादा हो जाए चलेगा। उसके बाद में लघुत्तरीय सेकंड प्रकार के क्वेश्चन रहेंगे जिनका प्रत्येक लगभग 100 से 125 शब्दों में देना होगा शब्दों में। उसके बाद में दीर्घोत्तरीय प्रश्न रहेगा जो 250 शब्दों में देना होगा। 400 शब्दों में नहीं लिखना है, 250 शब्द उससे थोड़ा कम हो जाए चल जाएगा, थोड़ा और ज़्यादा हो जाए तो 4 शब्द चल जाएगा। तो बच्चों आइए सबसे पहले हम लोग विकल्पी देखेंगे, उसके बाद अतिलघुत्तरीय, उसके बाद लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे। पहला क्वेश्चन है बच्चों कि वर्षा पैक्ट की स्थापना कब की गई थी? तो वर्षा पैक्ट ये भी एक संगठन है, सैनिक संगठन है। इसकी स्थापना जो है 1955 ईस्वी में की गई थी। कब की गई थी बच्चों? 1955 में। देखो कैसे याद करेंगे, पास से पैक्ट, पास से पचपन। वर्षा पैक्ट की स्थापना जो है 1955 ईस्वी में हुई थी। अगला क्वेश्चन बहुविकल्पी में देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन है कि मिखाइल गोर्बाचोव ने सोवियत संघ में लागू की थी। सोवियत संघ जिसको वर्तमान में रूस के नाम से जाना जाता है, तो मिखाइल गोर्बाचोव ने सोवियत संघ में कौन सी नीति लागू की थी? दोनों, यानी पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ता, यानी आ बा सा दोनों। सही जवाब बच्चों यहाँ सा हो जाएगा, समझ रहे हो। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने खुले द्वार की नीति अपनाई थी? तो चीन ने जो है खुले द्वार की नीति अपनाई थी। सही जवाब आ हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, यूरोप में यूरो मुद्रा का प्रचलन कब शुरू हुआ? यूरोप में यूरो मुद्रा का प्रचलन 2002 में शुरू हुआ। कब हुआ बच्चों? 2002 में। देखो यू यू दो बार आया है और यहाँ भी दो दो बार आया है, तो इसे याद कर। देखो यू यू दो बार आया, दो यहाँ भी दो बार आया है, तो यूरोप में यूरो मुद्रा का प्रचलन 2002 में आया था। क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे, बांग्लादेश नाम का राज्य कब अस्तित्व में आया? तो बच्चों सही जवाब जो है सा हो जाएगा। यहाँ पे बांग्लादेश नाम का राज्य का अस्तित्व जो है 1971 में ईस्वी में आया, पाकिस्तान युद्ध के बाद। कश्मीर के राजा हरि सिंह ने कब कश्मीर को भारत में शामिल करने की घोषणा की थी? कश्मीर के राजा हरि सिंह ने कब जो है कश्मीर को भारत में शामिल होने की घोषणा की थी? तो छह का सही जवाब बच्चों क्या हो जाएगा? दो है दा हो जाएगा, छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस। सही जवाब जो है दा हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सदस्य संख्या कितनी है? तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सदस्यों की संख्या जो है 15 है। कितनी है? 15, जिसमें से बच्चों 5 अस्थायी है, 10 अस्थायी है। 5 अस्थायी, 10 अस्थायी। इनमें से हरित क्रांति की सफलता है।
निम्न में से हरित क्रांति की सफलता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिया रहेगा, आपको बताना है सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा, उपयुक्त सभी हो जाएगा, यहाँ सही दा हो जाएगा। उत्पादन में रिकॉर्ड वृद्धि, फसल क्षेत्र में वृद्धि, औद्योगिक विकास में बढ़ावा। उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद भारत पाकिस्तान के युद्ध में किस नए देश का उदय हुआ था? तो ये जो है बांग्लादेश का नए देश का उदय हुआ था, बांग्लादेश सही हो जाएगा। संपूर्ण क्रांति के जनक कौन थे? तो बच्चों संपूर्ण क्रांति के जनक कौन थे? तो दस का सही जवाब क्या हो जाएगा? दस का सही हो जाएगा जयप्रकाश नारायण। संपूर्ण क्रांति के जो जनक थे जयप्रकाश नारायण थे। चलिए अब हम लोग अतिलघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे जो दो दो नंबर का मिलेगा। चीन ने अमेरिका से संबंध कब बनाए? चीन ने चीन ने अमेरिका से संबंध कब बनाए? तो बच्चों चीन ने ऐसे लिखेंगे हम लोग एक लाइन में, चीन ने अमेरिका से संबंध उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में बनाए। कब बनाए? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में चीन ने अमेरिका से संबंध बनाए। लिट्टे के विषय में आप क्या जानते हैं? दो नंबर का रहेगा। लिट्टे के विषय में आप क्या जानते हैं, इसका उत्तर देखेंगे हम लोग। लिट्टे के विषय में आप क्या जानते हैं, उसका उत्तर देखेंगे। देखो बच्चों, लिट्टे जो होता है श्रीलंका में सक्रिय एवं उग्र तमिल संगठन है। तमिलों तमिल जो तमिल भाषा बोलते हैं उनका जो है श्रीलंका में सक्रिय एवं उग्र तमिल संगठन है। यह जो है संगठन बच्चों तमिलों के लिए, तमिलों के एक अलग राज्य की मांग कर रहा है, यानी तमिलों के लिए एक अलग राज्य की मांग कर रहा है। अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे हम लोग। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कितनी है तथा इनका कार्यकाल क्या है? तो बच्चों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या जो है पंद्रह है। कितना है? पंद्रह है। और इनका जो है कार्यकाल जो है नौ वर्षों का होता है। कितने वर्षों का? नौ वर्षों का। पंद्रह संख्या है जिसमें से पाँच अस्थायी, दस अस्थायी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह नंबर देखेंगे हम लोग। सरदार सरोवर परियोजना क्या है? सरदार सरोवर परियोजना क्या है? तो आइए इसका उत्तर देखेंगे हम लोग। सरदार सरोवर परियोजना क्या है बच्चों? देखो सरदार सरोवर पर परियोजना ये जो है नर्मदा नदी पर बनाई गई जो है परियोजना है। सरदार सरोवर परियोजना के अंतर्गत एक बहुउद्देशीय यानी बहुत से उद्देश्य, बहुउद्देशीय विशाल बांध बनाने का जो है प्रस्ताव है। विशाल बांध बनाने का प्रस्ताव है और इस बांध के निर्माण से बच्चों गुजरात के एक बड़े हिस्से एक बड़े हिस्से सहित तीन पड़ोसी राज्यों में पीने के पानी, सिंचाई और बिजली के जो है उत्पादन की सुविधा उपलब्ध कराई जा सकेगी। यही है बच्चों सरदार सरोवर परियोजना। अगला क्वेश्चन लेंगे पंद्रह नंबर हम लोग। वैश्विक संपदा की सुरक्षा के लिए किए गए किन्हीं दो समझौतों के नाम लिखिए। वैश्विक संपदा की सुरक्षा के लिए किन्हीं किए गए किन्हीं दो समझौते के नाम लिखिए। तो आइए इसका उत्तर देखेंगे। वैश्विक संपदा की सुरक्षा के लिए किए गए दो उपाय निम्नलिखित हैं। नंबर एक हो जाएगा आर्कटिक उन्नीस सौ उनसठ, आर्कटिक उन्नीस सौ उनसठ। नंबर दो अंटार्कटिक पर्यावरणीय न्यायाचार न्यायाचार उन्नीस सौ इक्यानवे।
ये जो है दोनों संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर सोलह है, वामपंथ क्या है बच्चों? वामपंथ किसे कहते हैं? आइए इसका उत्तर देखेंगे। वामपंथ क्या है बच्चों? बहुत सरला है। देखो वामपंथ, वामपंथी लोग विचारधारा के लोग, जो वामपंथी विचारधारा के लोग हैं वे गरीब और पिछड़े सामाजिक समूह की तरफदारी करते हैं और इनको जो है लाभ पहुंचाने वाली सरकारी नीतियों का समर्थन करते हैं। लेकिन बच्चों दक्षिणपंथी किसे कहते हैं? इसी को उल्टा हो जाएगा। वामपंथी विचारधारा के लोग गरीब और पिछड़े के लोग का हित कर हित करते हैं और दक्षिणपंथी के लोग जो बड़े लोग हैं, पूंजीपति लोग हैं, उनका जो है हित करते हैं। तो इसी को उल्टा हो जाएगा दक्षिणपंथी। वामपंथी विचारधारा गरीब और पिछड़े सामाजिक समूह की तरफदारी करते हैं और इनको लाभ पहुंचाने वाली जो सरकारी नीतियां हैं उनका जो है क्या करते हैं बच्चों, समर्थन करते हैं। क्वेश्चन नंबर हम लोग सत्रह देखेंगे। उन्नीस सौ सत्तर के चुनाव के बाद भारत का प्रधानमंत्री कौन बने? तो बच्चों जो है मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई जो है प्रधानमंत्री बनाए गए। कौन बनाए गए? मोरारजी देसाई। उन्नीस सौ सतहत्तर के बाद चुनाव के बाद भारत के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई जो है प्रधानमंत्री बनाए गए। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। आइए हम लोग उत्तरी प्रश्न देखेंगे। राष्ट्र निर्माण से आप क्या समझते हैं? बाईस नंबर क्वेश्चन है, विश्व में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के होने के किन्हीं दो लाभों का उल्लेख कीजिए। आसियान समुदाय के मुख्य स्तंभों के नाम और उनके उद्देश्यों के बारे में लिखिए। नेशनल फिश वर्कर्स फोरम की स्थापना क्यों की गई? उन्नीस सौ पचासी के असम समझौते के परिणाम का वर्णन कीजिए। या उन्नीस सौ चौरासी दो हज़ार चार कांग्रेस भाजपा बीजेपी की चुनावी हार जीत का बदलता परिदृश्य कैसा था? तो लघुत्तरीय प्रश्न प्रकार के हैं, पाँच पाँच नंबर मिलेगा। उसके बाद लघुत्तरीय प्रश्न दो प्रकार के मिल रहेंगे जो बच्चों छः अंकों का रहेगा। तो आइए देखते हैं हम लोग क्वेश्चन कुछ जो है। तो लघुत्तरीय फर्स्ट प्रकार क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पाँच अंकों का। राष्ट्र निर्माण से आप क्या समझते हैं? इसका उत्तर देखेंगे बच्चों। देखो राष्ट्र निर्माण एक ऐसी सामाजिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा कुछ समूहों में राष्ट्रीय चेतना प्रकट होती है। राष्ट्र निर्माण राजनीतिक विकास के सांस्कृतिक पक्ष पर जोर देता है। इसके अनुसार एक राष्ट्र में ऐसी प्रक्रिया हो जिसके द्वारा लोग अपने छोटे-छोटे कबीलों कबीलों गांवों एवं नगरों के प्रति जो है वफादारी के स्थान पर विशाल केंद्रीय राजनीतिक प्रणाली को वफादारी प्रदान करें। इसी को कहते हैं बच्चों राष्ट्र निर्माण। छोटे-छोटे कबीले क्या होते हैं? जो जैसे बंजारे वगैरह होते हैं, बटे रहते हैं, गांव में बागों में रहते हैं, वही है कबीलों। अगला क्वेश्चन है बच्चों, विश्व में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के होने के किन्हीं दो लाभों का उल्लेख कीजिए। ये भी पाँच नंबर का है। विश्व में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के होने के किन्हीं दो लाभों का उल्लेख कीजिए। आइए इसका उत्तर देखेंगे हम लोग।
विश्व में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के जो है होने के किन्हीं दो लाभों का उल्लेख कीजिए। आइए इसका उत्तर देखेंगे बच्चों। विश्व में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के होने के किन्हीं दो लाभ निम्नलिखित हैं। नंबर एक, अंतर्राष्ट्रीय संगठन युद्ध और शांति के विषय में मदद करते हैं। जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन होते हैं युद्ध और शांति के विषय में मदद करते हैं। नंबर दो बच्चों, राष्ट्रों के समक्ष कई बार ऐसी मुश्किल मुश्किल एवं बड़ी समस्या आ जाती है कि वे अकेला उसका हल नहीं निकाल पा सकता, इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जो है आवश्यकता पड़ती है। अंतर्राष्ट्रीय जो संगठन होते हैं बच्चों उसमें ज़्यादा देश होते हैं और जो क्षेत्रीय संगठन होते हैं उसमें कम देश होते हैं। देखिए बच्चों, लघुत्तरीय प्रश्न दो प्रकार के जो होते हैं, लघुत्तरीय प्रश्न सेकेंड जो होते हैं छह छह अंक होते हैं। जैसे यूरोपीय संघ का गठन क्या करा है, चीन और भारत में अन्य विकासशील देशों के क्योटो प्रोटोकॉल की बाध्यताओं को मुक्त क्यों रखा गया, नर्मदा बचाओ आंदोलन की दो मुख्य मांगों का उल्लेख कीजिए। सब प्ले लिस्ट पे आपको मिल जाएंगे, सारे क्वेश्चन हम पढ़ाए हैं बच्चों। उसके बाद दीर्घोत्तरीय प्रश्न जो आठ आठ अंकों का रहेगा। देखो, मूल निवासियों के परिभाषित कीजिए तथा उनके अस्तित्व के लिए किन्हीं दो संकटों का उल्लेख कीजिए। अथवा करके देगा आसियान क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, भारत किस प्रकार आसियान से संबंधित है, ताड़ी विरोधी आंदोलन का उद्भव और विस्तार प्रकट कीजिए। अथवा करके देगा चाहे चाहे इसको चाहे इसको, भारत में गठबंधन सरकारों पर एक निबंध लिखिए। दो में से एक ही करना है और इसमें भी दो में से एक करना है, दोनों नहीं लिखना है बच्चों, चाहे इसको लिखिए और चाहे इसको लिखिए, आठ आठ अंकों का रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस का हम लोग उत्तर देखेंगे। आसियान समुदाय के मुख्य स्तंभों और उनके उद्देश्यों के बारे में बताइए। अथवा कह देंगे बच्चों, आसियान समुदाय के मुख्य स्तंभों के नाम और उनके उद्देश्यों के बारे में बताइए। ये क्वेश्चन नंबर तेईस नंबर है model paper का। आइए इसका उत्तर देखेंगे। आसियान समुदाय के तीन मुख्य स्तंभ हैं निम्नलिखित है। नंबर एक, आसियान सुरक्षा समुदाय। नंबर दो, आसियान आर्थिक समुदाय और आसियान सामाजिक सांस्कृतिक समुदाय। सबसे पहले हेडिंग डालें आसियान सुरक्षा समुदाय। यह समुदाय बच्चों आसियान देशों के बीच होने वाले टकरावों को जो है दूर करता है। नंबर दो, आसियान आर्थिक समुदाय। आसियान आर्थिक समुदाय आसियान देशों का जो है साझा बाजार और उत्पादन आधार तथा क्षेत्र में सामाजिक और आर्थिक विकास को जो है बढ़ावा देता है। नंबर तीन बच्चों, आसियान सामाजिक सांस्कृतिक समुदाय है। देखो, यह समुदाय जो है आसियान देशों के बीच सामाजिक एवं सांस्कृतिक संबंधों को जो है बढ़ावा देता है। आइए हम लघुत्तरीय प्रश्न को देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर एक है, सत्ताईस है, यूरोपीय संघ के गठन का क्या कारण था? यूरोपीय संघ के गठन का क्या कारण था? आइए इसका उत्तर देखते हैं हम लोग जो है। यूरोपीय संघ के गठन क्या कारण था, ये मतलब लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे। तो बच्चों हेडिंग डालेंगे सबसे पहले हम लोग यूरोपीय संघ के उद्देश्य से। देखो, यूरोपीय संघ के प्रमुख उद्देश्य इस प्रकार है। नंबर एक, या लिख कर सकते हैं कि यूरोपीय संघ के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित है। नंबर एक, आर्थिक एकीकरण। एकीकरण में होता है एक, आर्थिक माने समझो बच्चों पैसे संबंधित होता है। आर्थिक एकीकरण अर्थात वस्तुओं, व्यक्तियों और पूंजी का एक देश में दूसरे देश में बेरोक टोक आना जाना, समझ रहे हो। नंबर दो, सदस्य देशों के कृषि व्यवस्था और इसके उद्योग धंधे का जो है विकास। नंबर तीन, साझी विदेश और सुरक्षा नीति, जिससे कि इस क्षेत्र में शांति बनी रहे। और यूरोप दूसरे विश्व युद्ध की विभीषिका झेल चुका था और, और नहीं जो है चाहता था कि फिर से ऐसी स्थिति पैदा हो। नंबर चार बच्चों, साझी मुद्रा, साझी मतलब सझिया, साझी मुद्रा और एक केंद्रीय बैंक के माध्यम से यूरोप, यूरोप में जो है आर्थिक व मुद्रा संबंधी स्थिरता लाना। नंबर पाँच, अमीर और गरीब राष्ट्रों के बीच जो है अंतराल का को भरने के लिए विकासशील देशों को मदद पहुंचाना। नंबर छठवां, पर्यावरण में सुधार के लिए जंगलात, नदियों व वन्यजीवों की रक्षा करना, जंगल या जंगल बच्चों, जंगल नदियों व वन्यजीवों की रक्षा करना। और यूरोपीय संघ ने मानवाधिकारों की रक्षा के लिए कई, माने मानव के अधिकारों के लिए यूरोपीय संघ ने मानवाधिकारों की रक्षा के लिए कई मौक़ों पर जो है कठोर कार्रवाई की। नाइजीरिया में मानवाधिकारों के लिए संघर्ष करने वालों को जो है मृत्युदंड दे दिया गया था, इसलिए उन्नीस सौ पंचानवे में यूरोपीय संघ के सभी सदस्यों ने नाइजीरिया के साथ जो है राजनीतिक रिश्ते जो है तोड़ दिए थे।